हेलो my dear student, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बच्चों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आर डी शर्मा की exercise 19.2 surface area and volume of a right circular cylinder. बच्चों, इस वीडियो से पहले मैं Exercise 19.2 के 17 क्वेश्चंस को ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आई बटन पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। तो चलिए बच्चों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। The trunk of a tree is cylindrical and its circumference is 176 centimetre. If the length of the trunk is 3 metre, find the volume of the timber that can be obtained from the trunk. तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए, आपको एक ट्री गिवन है, ओके, एक पेड़ आपको गिवन है। मान लीजिए वो पेड़ आपका ये है, ठीक है। अब यहाँ पर बात हो रही है ट्रंक की। अब ट्रंक क्या चीज होती है? The trunk of a tree is cylindrical and its circumference is 176 centimetre. अब ये जो ट्रंक है इसका सर्कमफेरेंस भी आपको गिवन है, कितना है? 176 सेंटीमीटर। देखिए, ये जो पार्ट है आपका, ठीक है, ये आपका ट्री है और ये जो हिस्सा है ये कहलाता है आपका ट्रंक, ठीक है। और यही आपका क्या है, सिलेंडर की शेप में है, ओके, इसी को बोला गया है this is in the form of cylindrical. तो बच्चों, आप यहां पर लिख लेंगे सर्कमफेरेंस ऑफ द ट्रंक आपको गिवन है 176 सेंटीमीटर, ओके। इसके बाद बच्चों बोला गया है if the length of the trunk is 3 metre, find the volume of the timber that can be obtained from the trunk. अब देखिए, लेंथ आपको गिवन है ट्रंक की, तो लेंथ का क्या मतलब है? ये जो लंबाई है, ठीक है, लंबाई का मतलब है यहाँ पर इसकी हाइट के बारे में बोला गया है, ठीक है। ये जो हाइट है, ठीक है, एच का वैल्यू कितना है? एच का वैल्यू है 3 मीटर, ओके। ये जो लेंथ है, ये जो हाइट है आपकी 3 मीटर की है, ठीक है। ये जो आपका ट्रंक है, ये आपका सिलेंडर है, इसका हाइट है 3 मीटर। तो बच्चों, आपको फाइंड क्या करना है? आपको फाइंड करना है वॉल्यूम ऑफ द टिम्बर, ठीक है। और ये कहाँ से आएगा? देखिए, ये जो आपका ट्रंक है यहाँ से आएगा, ठीक है। ये पोर्शन आपका ट्रंक है, ठीक है, बेसिकली ये आपका सिलेंडर है। और इस ट्रंक की हेल्प से मैं काफ़ी चीज़ें बना सकता हूँ, क्योंकि ये आपका वुड है, लकड़ी है, ठीक है। आप बना सकते हैं प्लाई, आप घर बना सकते हैं, चेयर्स बना सकते हैं, एटसेट्रा, ठीक है। अब बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, ये जो ट्रंक है आपका क्या है, सिलेंडर है। तो आपको वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर ही पूछा है, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ द टिम्बर, ठीक है।
जो कि आपका एक सिलेंडर है। ओके, फॉर्मूला क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच। अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। आपको सरकमफेरेंस गिवन थी 176 सेंटीमीटर, ओके, हाइट आपको गिवन है 3 मीटर, तो इस हाइट को आप कन्वर्ट कर लोगे सेंटीमीटर में, ओके, सो that कि आपका कैलकुलेशन पार्ट थोड़ा आसान हो जाए, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा 300 सेंटीमीटर, ठीक है, 100 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो आपके पास हाइट निकल के आ गई 300 सेंटीमीटर। तो बच्चों volume of the timber find करने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है, एक तो रेडियस और हाइट। हाइट आपको ऑलरेडी गिवन है, आपको फाइंड करना है रेडियस, ठीक है, और रेडियस आप निकाल लेंगे यहाँ से, ठीक है। इस सर्कमफेरेंस को आप सॉल्व कर लेंगे। सर्कमफेरेंस आपको मालूम है, ये पोर्शन आपका सर्कमफेरेंस कहलाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिख लेंगे two pi r is equal to one seventy six, ठीक है, ये आपका टू पाई आर होता है, ये जो सर्कमफेरेंस है, ठीक है। जैसा कि आप जानते हैं ये वाला पोर्शन आपका एक सर्कल है, ठीक है, और सर्कल का जो सर्कमफेरेंस होता है वो होता है टू पाई आर, ठीक है। तो आप यहाँ से आर का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर वैल्यूज़ को पुट कर देंगे twenty two upon seven into r is equal to one seventy six. अब यहाँ पर आप इसको सॉल्व कर लें 11 से, ओके। देखिए ये आपका 2 टाइम्स जाएगा 22 और ये जाएगा आपका 1 और 6 आपका यहाँ पर हो जाएगा, तो ये बन जाएगा 66, ओके। तो ये 6 पर जाएगा 66, ओके। फर्दर इसको सॉल्व कर लेंगे, ये आपका 8 पर जाएगा, ओके। फर्दर इसको सॉल्व कर सकते हैं, ये आपका 4 पर जाएगा, ओके। तो बेसिकली are का वैल्यू होगा आपका 4 into seven, that means 28, okay. ये आपका क्या होगा सेंटीमीटर में, ओके। तो आर का वैल्यू आपके पास आ गया 28 सेंटीमीटर, ओके। तो बच्चों जैसे ही आपके पास आर का वैल्यू निकल के आ जाता है, आप यहाँ पर आसानी से निकाल सकते हैं volume of the timber. Let's say ये आपका वी है, मैं यहाँ पर शॉर्ट में लिख देता हूँ, v is equal to, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, 22 upon seven into r square. R square का क्या मतलब है 28 into 28, okay, into H, H का क्या मतलब है 300 सेंटीमीटर। तो बच्चों इसके बाद आप इसको सॉल्व कर लेंगे, ओके। आप इसको सिंप्लीफाई कर लें, ये आपका 4 पर जाएगा, ओके। आप इन सबको मल्टीप्लाई कर लें, 22 into four into twenty eight into three hundred, okay. इन सबको मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास आ जाएगा seven three nine two double zero. Okay, ये आपका आएगा सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है, क्योंकि रेडियस और हाइट आपका सेंटीमीटर में था तो ये आपका सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा, ठीक है। बच्चों अगर आप इस आंसर को कन्वर्ट करना चाहते हैं मीटर क्यूब में तो यहाँ पर आप इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। आप लिखेंगे seven three nine two double zero, okay, तो यहाँ पर आप थ्री टाइम्स हंड्रेड से, okay, hundred into hundred into hundred तीन बार करेंगे क्योंकि ये आपका सेंटीमीटर क्यूब है, ओके। तो ये आपका टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपकी चार ज़ीरो हैं तो यहाँ पर चार के बाद आप यहाँ पर डेसिमल लगाएंगे, ओके, किस तरीके से आप आंसर आ जाएगा आपका zero point seven three nine two, ठीक है। नीचे चार ज़ीरो थी तो आपने यहाँ से काउंट करना स्टार्ट किया two nine three seven, that means one two three four, तो इसके बाद यहाँ पर आपका डेसिमल आ जाएगा, ठीक है, और ये होगा आपका मीटर क्यूब में। So this is the answer for this problem. बच्चों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। A cylindrical container with diameter of base 56 centimeter contains sufficient water to submerge a rectangular solid of iron with dimensions 32 centimeter into 22 centimeter into 14 centimeter. Find the rise in the level of the water when solid is completely submerged. चलिए बच्चों अब समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए एक सिलेंड्रिकल कंटेनर आपको गिवन है, ये आपका सिलेंड्रिकल कंटेनर है, ओके, जिसकी डायमीटर है 56 सेंटीमीटर, ओके, डायमीटर आपको गिवन है, रेडियस आप फाइंड कर लेंगे 56 डिवाइडेड बाई 2 that means 28 centimetre. इसके बाद क्या बोला गया बच्चों कि ये जो सिलेंड्रिकल कंटेनर है इसमें इतना पानी है, सफिशिएंट वाटर है कि ये एक रेक्टेंगुलर सॉलिड ऑफ आयरन को, ठीक है, डुबो सके, सबमर्ज कर सके, ठीक है, जिसका डायमेंशन आपको गिवन है लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, ठीक है। 32 सेंटीमीटर लेंथ है, 22 सेंटीमीटर ब्रेड्थ है और 14 सेंटीमीटर हाइट होगी। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, आपसे पूछा गया है find the rise in the level of the water when the solid is completely submerge, यानी कि ये जो आपका रेक्टेंगुलर सॉलिड ऑफ आयरन है, ये जो पीस है, इसको अगर मैं पूरी तरीके से इस पानी में डुबो दूं, लेट्स से मैं यहाँ पर इसको ड्रॉ कर लेता हूँ, ओके, तो ये आपका rectangular solid of iron piece हो गया, ठीक है, जिसको मैंने पानी में डाल दिया है। तो इसको पानी में डालने से होगा क्या, वाटर लेवल राइज करेगा, ठीक है। मान लीजिए आपका यहाँ पर वाटर लेवल राइज कर जाता है इतना, ठीक है। तो बच्चों ये आपका ओरिजिनल लेवल है वाटर का, ठीक है, इस सॉलिड को डालने से पहले का। और अब यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेते हैं कि इतना लेवल आपका राइज हुआ, ठीक है। मान लीजिए ये जो लेवल है, ठीक है, इतना आपका राइज हो गया, ठीक है। पहले आपका ये लेवल था, ओके, इतना, और इस सॉलिड पीस को डालने के बाद आपका इतना लेवल राइज हुआ, ठीक है। तो आपको यही फाइंड करना है कि कितना लेवल राइज हुआ है, यही हाइट आपको फाइंड करनी है। मेरी बात आ गई समझ में आपको? तो बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम यूज करेंगे फिजिक्स का एक सिंपल सा कंसेप्ट जिसका नाम है आर्किमिडीज प्रिंसिपल। आपने सुना ही होगा, when a body is immersed fully or partially in a fluid, it experiences an upward force that is equal to the weight of the fluid displaced by it. बच्चों हो सकता है आपको ये लैंग्वेज आपको एक बार में समझ में ना आए, लेकिन मैं आपको सिंपल भाषा में समझा दूंगा कि ये प्रिंसिपल क्या होता है और किस तरीके से इस कंसेप्ट को हम यूज करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। चलिए बच्चों इस कंसेप्ट को समझ लेते हैं। आप जानते हैं जब आप एक कॉइन को पानी में डालते हैं तो वो डूब जाता है, लेकिन एक बोट पानी पर तैरती रहती है। ऐसा क्यों होता है? आप जानते होंगे अगर आपने फिजिक्स में बॉयंट फोर्स या फिर अपवर्ड थ्रस्ट को पढ़ा होगा तो यहाँ पर एक फोर्स लगती है जिसको हम कहते हैं अपवर्ड थ्रस्ट या फिर बॉयंट फोर्स, ठीक है। ऐसा क्यों होता है कि बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं लेकिन फिर भी ये नाव डूब नहीं रही है? तो बच्चों ऐसा इसलिए होता है, जो बोट है और इसका वेट होगा, टोटल वेट जो होगा वो बेसिकली किसके बराबर होगा, जितना पानी ये डिस्प्लेस कर रहा है नीचे से। मेरी बात आ रही है समझ में? मान लीजिए जितना वेट इस बोट का है उतना ही ये पानी नीचे से डिस्प्लेस करता है जिससे कि ये पानी पर तैर सके। मेरी बात आ गई समझ में? यहाँ पर मैं लिख देता हूं weight of the weight of the boat is equal to weight of the displaced water. तो बच्चों ये इसका रीजन होता है, जितना बोट का वेट होता है उतना ही वो पानी डिस्प्लेस करता है नीचे से, ठीक है। तो मैंने आपको मोटा-मोटा समझा दिया है, ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे। तो बच्चों अब हम वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पर। आप लेट कर लेंगे हाइट को, क्योंकि आपको नहीं पता कितना लेवल राइज हुआ है, तो उसको आप लेट कर लेंगे। ओके, आप लिखेंगे let the rise in the level of water be h centimetre. Okay, तो इसको आपने लेट कर लिया। अब बच्चों ये कंसेप्ट आपको यहाँ पर यूज़ करना है। किस तरीके से यूज़ करोगे, देखो यहाँ पर आपको कंपेयर करना है। यहाँ पर हमने बोट वाला केस लिया था और यहाँ पर हम लेंगे, आपको गिवन है रेक्टेंगुलर सॉलिड ऑफ आयरन, ठीक है। तो यहाँ पर आप रखेंगे वॉल्यूम, यहाँ पर बात हो रही थी वेट की, तो यहाँ पर हम बात करेंगे वॉल्यूम की। तो आप लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना लेवल राइज हुआ है, ठीक है, वाटर का volume of water rises in cylindrical container. Okay, ये किसके बराबर होगा बच्चों? ये बराबर होगा आपका इसके वॉल्यूम के बराबर, ठीक है। क्या लिखेंगे? वॉल्यूम ऑफ रेक्टेंगुलर सॉलिड, ठीक है। ओके, इस तरीके से हमने इसको लिख दिया। अब बच्चों यहाँ पर आप इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, सिंपली वॉल्यूम का फॉर्मूला लिखेंगे। ओके, क्योंकि यहाँ पर केस है आपका सिलेंडर का, तो पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा is equal to volume of rectangular solid. तो इसका क्या होता है वॉल्यूम, आपको यहाँ पर मेजरमेंट गिवन है, length into breadth into height, यही वॉल्यूम होगा। Okay, that means 32 into 22 into 14, ठीक है। तो सिंपली आप यहाँ से एच का वैल्यू फाइंड कर लेंगे और यही आपको फाइंड करना था, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। 22 upon seven into R square, R का वैल्यू आप जानते हैं 28 है, 28 into 28 into H is equal to 32 into 22 into 14। अब बच्चों इसको आप सिंप्लीफाई कर लेंगे। ओके, 22 से 22 आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। ओके, और ये 14 से आपका 28 टू टाइम्स जाएगा। ओके, और इस 2 से इस 32 को हम कैंसिल कर सकते हैं, ये आपका हो जाएगा 16। इसके बाद आप इस 7 से इस 28 को 4 टाइम्स कैंसिल कर सकते हैं। ओके, अब कुछ और बचा है क्या? देखिए नहीं, आपके पास 4 और 16 बचा है, तो इस 16 को आप 4 से 4 टाइम्स कैंसिल कर सकते हैं। ओके, तो आपके पास h का वैल्यू कितना आ गया बच्चों? 4, ठीक है। तो फाइनली आपका आंसर आ गया 4 सेंटीमीटर, ठीक है। तो बेसिकली ये आपका लेवल है जो कि राइज हुआ है, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। So thank you so much for watching this video.